है गाई वेलकोम टू माई चैनल तो आज में लेक्यों बिलकुल ही अलग तराइड है अगर आपके घर में सबस्त ना हो और कुछ करें कुछ अलग खाने का मन तो बनाईए यह सबजी और खिलाईए अगर आप किसी को बना के खिलाएंगे कोई बताई सकता यह कौन सी सब्जी आपने बनाई है तो पूछने के लिए मजबूर हो जाएंगे आपसे तो चलिए चल के बनाते हैं और देखते हैं कैसे बनाने इस रेसेपी को जेचा की जाल बारे हैं तो यहां मैंने लिए है ये चनी की डाल तो यह आदा कप है इसको मैंने तीन से चार गंटे विगोया अच्छी तरह से दोके तो यह बिगोने के बाद इसे वह पीस नहीं है तो की आदा do take a जाल थी vic 5-6 लसन की कलिया हम इसमें डालेंगे और थोड़ा सा अधरक का टुकड़ा इसमें काटेंगे इसमें दो मिर्चे डालनी है और इसको हम अभी पीस लेंगे तो पीसने के वाद इसे सॉफ्ट सा पेस्ट बनाना और बिल्कुल पतला हमें यह पीसना है बारीक तो अभी इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे तो मैं यह बावल में निकाल रहे हूं तो सारे पेस्ट को निकालने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी थोड़ा सा नमख और इसको हमें अच्छे से वैय। क्योंकि जितना अच्छा आप इसे फैटेंगे उतने अच्छे आपके छोले बनके तयार होंगे और सबजी टेस्टी बनेगी तो इसे रख देंगे हम साइट यहां मैंने एक ग्लास लिया है तो अभी हम बनाएंगे एक पाइपिंग बैग तो आप मार्केट से भी ला सकते है रेडिमेट या फिर किसी पोलोथीन से भी बना सकते हैं या फिर आपके घर में पैकेट वाला दूद आता है आप उससे बना सकते हैं तो किसी से भी आप यह कर सकते हैं तो यहां पे मैंने पाइपिंग बैग के लिए यह पोलोथीन ले दिया है मेरे पास रखा हुआ था य तो इसमें हम भरेंगे जो हमने पेस्ट बनाया हुआ है आलू और चने की डाल का तो इसमें हम सारा भरेंगे तो गाइज आज की मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत मॉटिवेशन मिलता है और चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो दिल से धन्यावाद तो अभ युडियो कोई i will use कर सकते है तो इसको हम अच्क्छे से गरम ओने देंगे उसमें डालेंगे थोड़ा सजीड़ा तो जीरो को हल्का सबुनने देंगे उसमें डालेंगे फिर हम 20 मेडियम साइस के दो कटe हुए पीयाज तो यह मॉन लेंगे तो यह मैंने डरदरा पीसा हु जब तक इसमें थोड़ा तेल नहीं आ जाएगा तो इसको भी हम ठीक से बुन लेंगे तो जब हमारे टमाटर बुन जाएंगे बुनने के बाद इसमें डालेंगे डेड़ चमच धनिया पाउडर एक चमच लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक थोड़ी सी हल्दी और यह लसन अद्रग और मिर्च का पेस्ट है जो बना के इसमें मैंने डाला है इसको हम अच्छे से फ्राइ कर लेंगे तो सारा मसाला हम मूहने के बाद तो इसमें डालेंगे अभी हम दही तो दही मैंने आदे कटोरी लिए ती चार से पांच चमच यह दही है जो मैं इसमें डाल रही है इसको हम अच्छे से मिला लेंगे तो अच्छे से मिलाने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी तो पानी के बाद इसको हम डालने के बाद इसको और अच्छे से चलाएंगे तो इसको चलाने के बाद इसे हम ढख देंगे तो इसको अभी हम मसाले को पकने देंगे तेल आने तक तो यहां आप देख सकते हैं कितना अच्छा पक के हमारा तयार हो गया है तो अभी इसी स्टेज पे हम बनाएंगे इसमें चोटे चोटे छोले जो हमने वो पेस्ट बना रखा था तो अभी इसमें हम बनाएंगे वो हमारा मसाला पक गया है तो इसमें बना लेते हैं तो यह मैंने ले लिया है पाइपिंग बैग इसमें मैंने बना लिया है तो आप किसी भी साइस को अल कर सकते हैं ऐसा नहीं है बिल्कुल परफेक्ट ही होना चाहिए सब्जी है बस यह बनके बिल्कुल अलग तरह की आपकी तयार होगी और यहां देखे मैं बना रही हूं और काफी अच्छे भी बन रहे हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी होती ह सब्जी एक बार जरूर आप ट्राइ कीजिएगा अपने घर पे बनाके और मुझे कमेंट करके भी जरूर बताईएगा गाईस तो यहां पर हम इसी तरह के सारे छोले बना लेंगे जितना भी हमारा पेस्ट है गोल करके तो किसी भी साइस के आप बनाई है ऐसा नहीं है गो क्लते बनाने हैं बड़े चोटे जैसे आप से बनते हैं वैसे बना सकते हैं हुद कर सब्सक्राइल ऍант घाटे तो इहां पर मेरे बनाने के बाद थोड़ा पेस्ट और बच गया है तो हम इसके ठीएच ए उपर क्या करेंगे ख चछनी है तो इसको रखदेंगे इसके ूपर मैंने थोड़ा सा रिफाइंड लगा दिया है तो इसके ऊपर भी हम यह चोटे-चोटे गोल-गोल छोले से बना देंगे और इसको हम इससे यह स्टीम होते रहेंगे और ऐसा भी नहीं अलग से आपको पानी रखना है अगर आप अलग से बनाना चाहिए तो अलग से बना सकते बनाट है उसके बाद आपने अपने डखके रखेंगे जो भी इसके ऋपर प्लेट आपकी आती है तो उस प्लेट से आपको इसको कवर करना है और इसको हमें 2-3 मिनट या 3-4 मिनट तक कम से कम से कम स्टीम करनें जब तक आपके होनी और तो भीं जाएंगे permit toot jake maasare maasare le हो तो हमें इसी तरह से पकाने हैं अपने चोले से और हम सारे छोलो को इसमें ही डाल देंगे जो हमने स्टीम किये थे तो इनको डालने के बाद इनको सारे छोलो को एक साथ हम मिला लेंगे चला देंगे अपने पल्टे से तो आप चला ले इसको और मसाले में मिला दे तो अभी सारे छोले मैंने मसाले मिलाने के बाद अभी डाला इसमें पानी तो पानी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं कम ज्यादा ग्रेवी वाले खाने तो कम पानी डाले अगर आपको पानी वाले रस वाले रसेदार जो होते हैं वैसे बनाने तो आप वैसे ही बना सकते है यह दोनों तरह से ही टेस्टी लगते हैं वाले सबजी क्योंकि बिल्कुल ही है अलग एक दम यूनिक टाइप की है शायद ही आपने खाई है अगर खाई है या बनाई है तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा कि आपने भी बनाके खाई हुई है और बनाई है त लकने के बाद दो से तीन मिनट पकाया था पानी को पकाने के बाद फिर हटाने के बाद इसको हम गैस को कर देंगे बन तो यहां देख सकते हैं मेरी सबजी बनके हो चुकी है तयार तो काफी टेस्टी बनके तयार होती है आप भी प्लीज जरू ट्राइग कीजेगा यहां आप देख सकते हैं फाइनल लुक मेरी सबजी का बहुत यम लग रही थी और जब यह खाई थी तो उससे ज्यादा टेस्टी लग रही थी शायद आपको देखने से ना पता चल रहा हो बट यह खाने में बहुत टेस्टी लगती है तो एक बार आप भी जरूर ट्राइग की हैं तो आज के लिए बाई बाई मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में